अरे भीया क्या कर रहे हैं? नोट से कुरोना वारस फैल सकता है, पर डिजिटल पेमेट से नहीं. इसलिए खाता बुक आपके लिए लाया है यूपी आई की सुधा, जिससे पैसे जमा हो सीधे ग्रहक के बैंक अकाउंट से आपके बैंक अकाउंट में. आप सुरक्षित तो देश सुरक्षित, खाता बुक, बिजनिस हुआ इजी. एक अपदा वाली बात है, तो भुगतनी तो पड़ेगी, सब को भुगतनी पड़ेगी, लेकिन जिस तरीके से भुगते जा रही है, वो बहुत ऑलनाक है. 1947 की Partition का मंजर याद आता है, इसमें मैं जौर से दिल्ली जब आया था, तो खुद भी शामिल था, और इस किसम की भगदर मैंने अपनी आखों से देखी थी. तो ये तो अच्छी बात नहीं है, सरकार को इस बारे में कोई बड़े कदम उठाने चाहिए थे, कि ना ये सिल्सला होता कि लोग उखे मरते दिखाई दे, बसों के नीचे आते दिखाई दे, घर पहुंचने की चदो जयद में, घर पहुंच ही न पाएं, मंजर इतनी दू पोड़े डिस्टर्ब कर रही है, बाकी तो जो सामने है वो भुगतना पड़ेगा, जो मैनमेड है, ये भगदर वाली बाते हैं और दूसरे ये कर्ष्यू, लाक डाउन जिसको हम कहते हैं, वो तो मैनमेड है, तो मैन ही भुगतेगा, उसका बगवान में रोल तो कोई है न ये इश्वर में, एक सजाय है, जो सब के लिए बराबर है, उसको भुगत रहे हैं, कुछ पर वो अपने-पने अंदास से हैं, कुछ बहुत दुखी है, परेशान है, कुछ मेरे जैसे इतने अफेक्टिव नहीं है, इस सिल्सले में, पाठक, अभी कुछ लिख रहे हैं नह लिखने पहना तो गती नहीं है, आज की तरीख में बड़ी प्राबलम ये है नहीं कि लिखा किसी काम तो ये बचे-चुछ ए शाल में भी आने वाले नहीं है, पब्लिशर टरीकें से अभी तक अपने आपको रवान ही कर सकें, फिर पोब्लिशर की अपनी में प्राबलम च आप ताप को एसेप्ट करें तब जाके यह सर्गाट कपलेट होता है, लेकर के कुछ लिख लेने से तो नहीं नहीं चलता ना, मैंने लिखा कपलेट नावल कॉरोना में घर में था इस चकर में, तेकि मेरे को उमीद नहीं है कि वो इस साल में छपपाएगा, या अगले साल इश्वर जाने कब छपपाएगा, प्राबलम तो हर किसी की हर ट्रेड में हर तरह किया है, मेरे आप राहिटर को ये समय लिए थोड़ी कम है, क्योंकि उसकी क्रियेटिविटी पर तो कोई परोनानी लागाराना